बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Peace Pakistan. मेरे चैनल को Subscribe कीजिएगा, मेरी वीडियोस को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। आज मैं आपके लिए लाई हूँ भरे हुए करेले की recipe. Let's come to the ingredient. One cup chicken keema, it's up to you, beef and mutton. Six cutted onion, two cutted tomato, one cup boiled chana ki dal, two tablespoon ginger garlic coriander paste, one cup करेलों के जो छिलके हैं वो ले लेने हैं, इनको आपने डिस्कार्ड नहीं करना। और करेले जिनको आपने नमक और हल्दी लगाकर धूप में रख देने हैं मैक्सिमम हाफ आवर के लिए, ताकि जो करेलों का कड़वापन होता है वो ख़त्म हो जाए। और करेलों के अंदर से आपने बीज निकाल के एज it is इसको रख देना है। Six cutted green chillies, two tablespoon red chilli, two tablespoon salt, one cup yogurt, oil. Now comes to the cooking procedure. एक पैन लेना है, पैन में वन कप ऑयल ऐड करेंगे जिसमें हम भरे हुए करेलों के रेसिपी तैयार करने जा रहे हैं। और करेलों के लिए जो मिक्सचर हमने भरना है उसको हम लोग रेडी करेंगे। जैसे ही फ्लेम ऑन करेंगे ऑयल जो है वो हीट अप होगा। उसी के साथ साथ जो हमने सिक्स ऑनियन कट किए थे उनको पैन में ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद आपने इसको मिक्स करना है और फाइव मिनट्स तक आपने इसको कुक करना है जब तक कि इसका कलर ब्राउन नहीं हो जाए। जैसे ही इसका कलर ब्राउन होगा और जो करेलों के ऊपर वाला छिलका था वो आपने इसमें ऐड कर देना है। अमूमन लोग जो हैं वो करेलों के जो ऊपर वाला छिलका होता है उसको फेंक देते हैं, लेकिन आज मैं आपको ये भी बताऊंगी कि करेलों के जो छिलका है वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, उसके साथ बिल्कुल भी जो करेले हैं वो कड़वे नहीं होंगे। इसी के साथ साथ जो है वन कप चिकन का कीमा, चिकन की जगह जो है वो आप बीफ का कीमा भी ले सकते हैं और मटन का कीमा भी यूज़ कर सकते हैं। It's up to you, it's your liking. Two cutted onion, इसके बाद आपने टू कटेड ऑनियन ऐड करने हैं। ऑनियन ऐड करने के बाद आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि ये तमाम चीज़ें जो है वो आपस में डिज़ोल्व हो जाएं। Then comes to the spices. अब हम इसमें जो है वो one by one spices add करेंगे। Two tablespoon ginger garlic paste and coriander paste add करेंगे, यानी कि अदरक, लहसुन और सूखा धनिया इसमें हम लोग ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून Turmeric यानी कि वन टेबल स्पून हल्दी, one tablespoon salt. Salt it's up to you कि आप कितना लाइक करते हैं, वन या half tablespoon. Two tablespoon green chilli, वन टेबलस्पून कलौंजी, वन टेबलस्पून अजवाइन, वन टेबलस्पून ज़ीरा पाउडर, टू कटेड ग्रीन चिलीज़। इन तमाम इंग्रेडिएंट्स को आपने एक साथ ही ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद आपने इसको अच्छे से कुक कर लेना है। कलौंजी और अजवाइन ज़रूर डालिएगा। कलौंजी और अजवाइन के बहुत से फ़ायदे हैं और वो सेहत के लिए भी बहुत अच्छी है। Then आपने जो है इसमें वन कप बॉयल्ड चने की दाल ऐड करनी है। वन कप बॉयल्ड चने की दाल जो थी वो हमने पहले ही बॉयल कर ली थी और इसको मैंने चिकन के कीमे में ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद जो है आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के साथ साथ आपने इसमें हाफ गिलास पानी ऐड कर देना है और पानी ऐड करने के बाद आपने इसको फाइव मिनट्स के लिए कवर कर देना है ताकि जो चिकन है वो अच्छे से कुक हो जाए। आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया और मैं आप इसको मिक्स कर रही हूँ ताकि जो है वो चिकन अच्छे से कुक हो जाए और मैं इसको फाइव मिनट्स के लिए कवर कर दूँगी ताकि चिकन जो है वो अच्छे से कुक हो जाए। आपने इस भरे हुए करेले की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। ये सेहत के लिए करेले बहुत अच्छे होते हैं। शुगर के पेशेंट के लिए, हार्ट्स के पेशेंट के लिए जो है करेले बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। आप इस तरह इसी मेथड से इसको ट्राई करिएगा और देखिएगा कि कड़े करेले जो हैं वो बिल्कुल भी कड़वे नहीं होंगे। साथ ही साथ जो है वो आपने इसमें एक कप योगर्ट यानी कि दही ऐड कर लेनी है। दही ऐड करने के बाद आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपने इसको फिर फाइव मिनट्स के लिए कवर कर देना है जब तक कि योगर्ट का पानी जो है वो ड्राई ना हो जाए। जैसे ही योगर्ट का पानी ड्राई होगा तो जो ग्रेवी है वो रेडी हो चुकी होगी। फाइव मिनट्स के बाद हम कवर को ओपन कर रहे हैं। कवर ओपन करने के बाद जो ग्रेवी हमारी है, जो मसाला है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। योगर्ट जो है उसका पानी बिल्कुल ड्राई हो गया है। होने के साथ साथ ये आप देख सकते हैं कि ये जो मिक्सचर है बिल्कुल रेडी है। अब हम इस मिक्सचर को करेलों में फिलअप करेंगे। करेले जिसमें हमने नमक और हल्दी लगाकर रखा था उनको आपने आधे घंटे के बाद वॉश आउट कर लेना है ताकि उसके अंदर जो नमक और हल्दी है वो रिमूव हो जाए। उसके बाद जो है आपने स्पून की मदद से जो अभी हमने मसाला तैयार किया है, अब मैं इसको वन बाय वन एक एक करेले में फिलअप करूँगी। With the help of spoon आपने जो ग्रेवी का मिक्सचर है उसको ऐड करना है और आपने करेले में जो है वो उसको फिलअप कर लेना है। फिलअप करने के बाद आपने थ्रेड की मदद से इसको बाइंड कर लेना है। थ्रेड की मदद से हम बाइंड इसलिए करेंगे ताकि जो इसके अंदर का मसाला है वो बाहर ना निकले। और ये आज हम जो मैं आपको बताने जा रही हूँ भरे हुए करेलों की रेसिपी, तो भरे हुए करेलों की रेसिपी में जो है वो थ्रेड का बहुत अहम रोल होता है। आप देख सकते हैं इसी के साथ साथ जो है वो मैंने तमाम करेले रेडी कर लिए हैं, मसाला रेडी कर लिया है। अब मैं इसको फ्राई की तरफ आती हूँ। आप एक पैन में ऑयल लेना है आपने, ऑयल जो है वो टू कप लेंगे। इतना होना चाहिए कि जो करेले हैं वो इसमें डिप हो जाएं। वन बाय वन जो है वो करेलों को हम इसमें ऐड करेंगे और जब तक तब तक हम इसको कुक करेंगे जब तक कि करेले जो हैं वो अपना कलर ब्राउन ना दे दें। फ्राई करने से करेलों में ये होता है कि जो करेलों का कड़वापन होता है वो ख़त्म हो जाता है। आपने इसी मेथड से, इसी वे से इसको ट्राई करना है। और जो ग्रेवी अब बकाया रह गई थी, जो रिमेनिंग हमारी ग्रेवी थी, उस रिमेनिंग ग्रेवी में हम करेले जो हमने भरे हैं उसको हम वन बाय वन ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद जो है इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद आपने इसको 10 मिनट्स के लिए कवर कर देना है ताकि जो करेले हैं वो इस मिक्सचर में कुक हो जाएं और तमाम स्पाइसेस में डिज़ोल्व हो जाएं। आप जब इस रेसिपी को इसी मेथड से ट्राई करेंगे, मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और आप जब इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो आप कहेंगे कि वाकई ही बहुत अच्छी रेसिपी थी। इसी के साथ साथ जो है आप एट द एंड जो है वो ग्रीन चिली जो है वो ऐड कर लेंगे। भरे हुए करेलों की जो रेसिपी थी वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब हम चलते हैं डिश आउट की तरफ। अब मैं इसको डिश आउट कर चुकी हूँ। आपने मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। मेरे चैनल को Subscribe कीजिएगा, मेरी वीडियोस को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। Thank you.